सब्सक्राइब दिल्ली वासियों को नमस्कार करोना की केसे बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं और पिछले 24 गंटे में अभी जो रिपोर्ट आई है मेरे पास उस पिछले 24 गंटे में साड़े 13000 केसे हो गया है यह रिपोर्ट अभी थोड़ी देर में और रिपोर्ट में और का होगी रिपोर्ट साड़े 13000 केसे काफी जादा हैं नवंबर में जो पी काई थी उसमें साड़े 8000 केस थे उसके मुकाबले साड़े 13000 केसे ओलरी हमारे हो गया है इस बार जो वेव है बहुत हम सब जानते हैं बहुत खतरनाक वेव है इसमें यूथ काफी जादा अफेक्ट हो रहा है इस वाली वेव में और इस वाली वेव में बचे भी ऐफेक्ट हो रहे हैं तो सबसे पहले मैं यूथ से ईपील करना चाहूंगा यूवाओं से अपील करना चाहूंगा अभी हमारे पास जो डेटा पिछले 10-15 दिन का डेटा वो यह दिखाता है कि 45 साल से कम उम्र के जो लोग जो कोरोना के पेशेंट्स अभी तक आए हैं उसमें 65% पेशेंट 45 साल से कम उम्र के हैं तो मैं सभी यूथ से अपील करना चाहूंगा एक तो आप हमारे लिए आप देश के लिए बहुत कीमती हैं हमारे युवा द आपकी हेल्थ आपकी सुरक्षा हम सब लोगों के लिए बेहद जरूरी है इसलिए मेरी आप सबसे अपील है मैं समझ सकता हूं कि आपको आपके उपर अपने माबाप की जिम्मेदारी है आपके उपर अपने पती की पत्नी की जिम्मेदारी है आपके उपर बच्चों की ज यह लेकिन जब घर से निकले तो तभी निकले जब ज़रूरी हो और ढूसरा घर से जब निकलें तो सारे covid protocols को follow करें उसकी बड़ी कठाई बड़ी कड़ाई के साथ आपको उसको follow करना है मास्क पहन के रखना है, अपनी सुरक्षा अपने हाथ में हैं और दूसरा अगर आप 45 साल से उपर की उमर के हैं तो तुरंट जा के इंजक्शन लगवा लीजिए इंजक्शन सारे सरकारी अस्पतालों में फ्री है और सरकारी अस्पतालों के अंको हमने कई सारे अस्पतालों को 24 गंटे हम लोगों ने खोला हुआ है तो युवाओं से खास कर मेरी अपील है बच्चों की सुरक्षा हमारे लिए बहुत जरूरी है और अभी CBSC के एक्जाम आने वाले हैं छे लाख बच्चे दिली में CBSC के एक्जाम में बैठेंगे एक लाख के करीब टीचर्स इसमें शामिल होंगे ये बहुत बड़े हॉट स्पॉट्स बन सकते हैं बहुत बड़े स्थर के उपर कोरोना फैल सकता है बच्चों की जिंदगी, बच्चों की सेहत, बच्चों का स्वास्त हमारे लिए बहुत जरूरी है मेरी हाद जोड़ के केंदर सरकार से अपील है कि CBSC के एक्जाम को कैंसल किया जाए और इसके एवज में कोई और तरीके निकाले जा सकते है या तो ऑनलाइन का कोई तरीका या इंटरनल एसेस्मेंट करके उसके बेसेस के उपर इस बार बच्चों को पास किया जा सकता है लेकिन CBSC के एक्जाम कैंसल करने बहुत जरूरी है मैं और कई देशों के उधारन देख रहा था कई देशों ने जहां जहां सेकंड वेव का प्रकोप आया है कई देशों ने अपने अपने एक्जाम्स कैंसल कर दी है हमारे देश के अंदर कई राज्य सरकारों ने अपने अपने एक्जाम्स कैंसल कर दी है मेरी केंद्र सरकार से अपील है कि CBSC के एक्जाम्स कैंसल किये जाएं पिछले कुछ दिनों से और खासकर कल हमने बहुत बड़े स्थरके उपर जैसा मैंने कहा था कि हम लॉकडाउन नहीं लगाना चाहते हमारा पूरा प्रयास है कि हेल्थ इंफरसेक्चर जो है वो काबू में रहे तो कल बड़े स्थरके उपर हमने बहुत बड़ी प्लाइनिंग की सभी ऑफिसर्स ने और मेडिकल स्टाफ ने बैठके तो बड़े बड़े हॉस्पिटल के साथ हम बैंक्रिट हॉल और होटेल को अटैच कर रहे हैं ताकि माल लीजे किसी अस्पताल के अंदर सौ बैड है और उसके साथ हमने एक बैंक्रिट हॉल अटैच कर दिया तो oxygen तो हम बगल में जैसे LNJP के सामने एक banquet hall है उस banquet hall के अंदर अगर oxygen का भी इंतिजाम कर देंगे तो oxygen की अगर केवल किसी को जरूरत है तो वो banquet hall में भी उसका इलाज हो सकता है तो इस तरह से बहुत बड़े स्तरके उपर हम beds की capacity create कर रहे हैं कुछ hospitals को सरकारी भी और private भी कुछ hospitals को हम लोगोंने 100% covid declare किया है मैं इस बारे में सब का मैं सब की सहयोग की अपेक्षा करता हूँ सबसे सहयोग की अपील करता हूँ मैं उमीद करता हूँ कि सभी hospital वाले सभी के management और सभी लोग इसमें हमारी मदद करेंगे मैं समझ सकता हूँ कि जो दूसरी non-covid बिमारियां हैं अभी भी दिल्ली में केवल यह 14 नहीं हैं बहुत सारे hospitals हैं लेकिन दिल्ली में अगर किसी जो planned surgeries हैं अपनी जैसे मालेजे किसी को नी replacement कराना है किसी को यह महीना दो महीना तीन महीना डिल्ली हो सकते हैं जो emergencies होंगी दिल्ली में उसके लिए अभी भी sufficient capacity है अपने पास non-covid बिमारियों के लिए कई सारे hospital अभी भी हैं लेकिन जो planned surgeries हैं वो ज़्यादा होती हैं emergencies कम होती हैं वो अब हम थोड़ा सा delay कर लें दूसरी चीज इस time जैसे मैंने कहा कि सबसे important हमारे लिए होगा कि हम अपनी hospital की management को कितना कडाई के साथ हम इसको ठीक कर रख पाते हैं अगर हमने hospitals की और health infrastructure के management को ठीक कर लिया तो हम इस wave को बहुत असानी के से बहुत अच्छे से हम इसको पार पाएंगे तो हमने एक और exercise कल से शुरू किया है कि एक एक patient जो hospitals के अंदर हैं उनको ये देखा जा रहा है कि अगर ये hospital doctors check कर रहे हैं सभी doctors check कर रहे हैं कि अगर वो patient घर में treat हो सकता है तो उस patient से request की जा रही है कि आप अस्पताल का bed खाली कर देजिए आपका घर चले जाईए घर पे हम घर पे जब आपको भीज रहे हैं तो अपना पला नहीं जाड़ रहे हाथ नहीं जाड़ रहे हम घर के उपर अंदर भी आप जब घर जाएंगे आपकी हम constant monitoring करेंगे हमारे doctors आपको लगतार phone करते रहेंगे आप जब घर जाएंगे आपको ऑक्सिमेटर देके भेजेंगे अगर आपकी घर में बिमारी जरासी भी गड़बड हो गई तो वापस आपको hospital लेंगे तो hospital में प्राइवेट में भी और सरकारी में भी हम एनलाइज कर रहे हम डॉकल डॉक्टर की टीम एनलाइज कर रहे हैं हर hospital की कि अगर आपको बेड की जरूरत नहीं है तो आपसे request किया जाएगा कि आप घर जाके अपना इलाज करा लीजिए या बगल के banquet hall में या दूसरे hotel में shift हो जाएए इसमें मेरी सबसे request है कि आप डॉक्टर की सलह के मुक्ताबिक उनके साथ corporate करें उसमें जिद ना करें because हमें पूरी दिल्ली को संभालना है हमारे लिए हर जान कीमती है आपकी जान भी कीमती है इनकी जान भी कीमती है इनकी जान भी कीमती है सबकी जान अपने को इस टाइम बचानी है सबकी स्वास्त की चिंता करनी है एक दिल्ली के सभी लोगों से मेरी अपील है पिछली बार जब कुरोणा हुआ था आप सब लोगों ने बढ़ चड़के प्लाजमा डोनेट किया था पिछले 3-4 महिने कुरोणा का प्रकोग कम हो गया था लोगोंने प्लाजमा डोनेट करना बंद कर दिया, प्लाजमा की डिमांड भी बहुत कम हो गई, अभी स्टॉक में प्लाजमा बहुत कम है और डेली प्लाजमा की बहुत जादा डिमांड आ रही है, आप सब लोगों से निवेदन है कि अगर आप पिछले कुछ दिनों में बि जाया जा सके, यही टाइम है जब हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, अपना स्वार्थ छोड़के, चाहे पडोसी की मदद है, चाहे दिल्ली में किसी और की मदद है, चाहे देश में किसी की मदद है, हम सब लोग अगर मिलके एक परिवार की तरह, मैं बार-बार कहता प्राउनों कि दिल्ली वाले हम सब एक परिवार हैं, अगर हम एक परिवार की तरह काम करेंगे, तो हमने जैसे तीन वेव पिछले एक साल में तीन वेव का मकाबला किया था, यह चौकी वेव का मकाबला भी हम सक्सेस्फिली कर लेंगे, नमश्यूर्ण।